कि बेटा तुम खड़ी क्यों हो क्लास में सीट नी मिल रही आगे आजो थर्ड लाइन में आजो थर्ड लाइन में बिठा लो बेटा इसको पिर तेरी बेहन को जब कोई कहेगा यहां के बैट फिर अच्छा लगेगा थोड़ा लिमिट में रहना चाहिए ना बैट जो पिटा चलो अपने देखो अपने विभार को ऐसा रखो जैसा तुम दूसरे के साथ करो तुमारी बेहन के साथ वही होगा या नहीं जहां वह कॉल मानते हूं अपनी बेटी के लिए मानते हूं मैं जैसा कर रह permissions ना कि पढ़ ऑने निकलेगी चाचा की बेटी मा मां की बेटी ऐसा नहीं को धर में रिष्टफरहीं नहीं मा भी तो होगी जैसा तुम कर रहे सा प्रौरे मां के साथ जरूर गदित हूआ होगा अब तुम कर र मत कर तुम्हारी उम्र का था ओ लड़का उसकी मां लगा लो मेरी एज की मुझसे दो चार साल बढ़ी होगी क्योंकि जो बच्चे 20 के हैं उनके मां 40-45 उनकी मां 45 साल तक की होती है तो लगाता है सीटिया बजा रहा है उसकी मां उसको कहते बैठा मत कर वो इरिटेट हो जाती है तो फील करता है कि मेरी मां ऐसा क्यों होता क्यों चुट रही है सीटि बजाने से घर में बैठके बजाना था सीटि तो उसकी मां को याद आता है कि जब मैं रोज बस स्टॉप पे जाती हूं 45 साल की अधेर उमर की एक गटिया लड़का मतलब ऐसे नहीं होते बिलकुली लड़कियों का नहीं होता आप गलत कर रहे हो ना कोई आपकी मां के साथ आपकी बहन के साथ कहीं ना कहीं को गलत करेगा फिर इसलिए समाज को अच्छा बनाओ क्लास को ऐसा बनाओ को लड़की वहां से अगर आरी और तुम कहरे भी यहां आजा तो ठीक है अपने आप तुम कोई वो छिछोरे, सत्तर असी के दशक के लड़के तोड़ी ना हो, पढ़े लिखे 21-22 सदी के लड़के बैठे हो, तुम कोई बच्चे नहीं हो अब, अपने विवहार को इतना अच्छा बनाओ, क्योंकि जब गलत बात बोलो ना, तो सोच के बोलना कि मेरे घर में जो दिवारी में नहीं रख पाओगे, तुमारी मा को भी कही नहीं बाहर निकलना पड़ता है, चाहिए वो मार्केट सबजी लेने जाती हो, गाओं में रहते हो, तो गली में तो निकलती है न, उसको भी सुनना पड़ता होगा, क्योंकि समाज बनाने वाले तुम ही लोग हो, तो यह ध्यान रखो सबको, कि भई किसी को हमारे किसी भी कमेंट से बुरा ना लगे, और इनको अलग मत समझो, जैसे तुमारी बहने ऐसी ही यह है, पसंद आना कोई अलग बात होती है, पर विवहार अच्छा रखना चाहिए, तुमारी परवरिश अच्छी माने किया, कम स कम यह दिखा के चलना